हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो हम सीखेंगे Ms word में यूज करना, मिनी टूलबार ऑप्शन का यूज करना और शॉर्टकट मेन्यू ऑप्शन का यूज करना। चलते हैं हम हम अपने Ms word डॉक्यूमेंट्स पर। यहाँ पर Ms word डॉक्यूमेंट्स पर आ चुके हैं। आपको जो सबसे पहले आपको पैराग्राफ सेलेक्ट करना है जहाँ पर आप यूज करना चाहते हैं और राइट क्लिक करना है। जैसे ही आप राइट क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे कि आपके जो सबसे ऊपर आया है ये आपका है शॉर्टकट मेनू। क्या है? शॉर्टकट मेनू। और नीचे जो ऑप्शन ये आपका आ रहा है ये है mini toolbar. Mini toolbar में सारे फ़ॉन्ट से रिलेटेड स्मॉल करने के लिए, बड़े करने, कलर्स चेंज करने ऑप्शन दिए रहते हैं। और शॉर्टकट मेनू में कुछ शॉर्टकट मेनू रहते हैं जैसे cut, copy, paste, font, paragraph इत्यादि। तो सबसे पहले हम यूज करना सीखेंगे, हम मिनी टूल बार का यूज करना सीखेंगे। मिनी टूल बार में हम अगर कलर आप चेंज करना चाहते हैं हमारे पैराग्राफ का, तो आप यहाँ से इसको कलर चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर राइट क्लिक करेंगे, आप जो भी कलर चाहते हैं अपने पैराग्राफ का वो यहाँ से आप कलर ले लेंगे। मैं यहाँ पर रेड कलर चूज़ करता हूँ तो देखिए ये आपका रेड कलर हो चुका है। अगर अगर माना आप चाहते हैं कि रेड मिनी टूल बार में आप पीछे बैकग्राउंड कलर चेंज करना टेक्स्ट का, तो आपको राइट क्लिक करना होगा। राइट क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ पर जाना होगा। जहाँ पर जाने पर जौन सा भी आप कलर लेना चाहते हैं आप वो कलर पर सेलेक्ट कीजिए। सेलेक्ट करेंगे तो आपको बैकग्राउंड कलर, टेक्स्ट का बैकग्राउंड कलर चेंज हो चुका है। अगर मैं भी आप चाहते हैं नेक्स्ट ऑप्शन, ये तो हमारा शॉर्टकट में, शॉर्टकट मेन्यू में आप मिनी टूल बार्स में आप ये और भी ऑप्शन का यूज कर सकते हैं। यहाँ पर फॉन्ट चेंज कर सकते हैं, फॉन्ट का साइज़ बढ़ा सकते हैं, फॉन्ट कम या इंक्रीज साइज़ इंक्रीज डिक्रीज कर सकते हैं, बोल्ड इटैलिक कर सकते हैं, आप पैराग्राफ की सेटिंग कर सकते हैं, आप कलर चेंज कर सकते हैं, ये सारे ऑप्शन कर सकते हैं। अब उसके साथ में अब हम सीखेंगे कि शॉर्टकट मेन्यू का किस प्रकार से आपको राइट क्लिक करना है शॉर्ट शॉर्टकट मेन्यू में, और ये ऊपर शॉर्टकट मेन्यू आ जाएगा। शॉर्टकट मेन्यू में आपको कट, कॉपी, पेस्ट आ जाए। आप माना कि आप कट करना चाहते हैं, मैंने इसको कट कर लिया, देखो ये कट हो गया है। कट करने के बाद में मैं इसको यहाँ पर ऊपर वाले पे यहाँ पर पेस्ट करना चाहता हूँ, तो यहाँ पर यहाँ पर पेस्ट करूँगा। यहाँ पर राइट क्लिक करूँगा। क्लिक कर राइट क्लिक करने के बाद में यहाँ पर पेस्ट ऑप्शन शॉर्टकट में पेस्ट पर क्लिक करूँगा। देखिए ये पैराग्राफ मेरा ऊपर आ चुका है। मैं स्पेस कम कर देता हूँ बीच पीछे से। और नेक्स्ट ऑप्शन का हम यूज करेंगे। नेक्स्ट ऑप्शन का यूज करने के लिए आप आपको फिर से राइट क्लिक करना होगा। राइट क्लिक करने के बाद में आप इनमें से कोई भी नंबर दे सकते हैं। पैराग्राफ में जैसे आप बुलेट्स देना चाहते हैं तो बुलेट्स में आप कोई भी दे सकते हैं। मैं बुलेट्स दे लेता हूँ तो देखिए बुलेट्स आपके आ चुके हैं इस प्रकार से। तो इस प्रकार आप शॉर्टकट मेन्यू के और भी जो ऑप्शन हैं इनमें से आप तो और भी cut, copy, paste, font, paragraph, bullets, numbering, ये सारी चीज़ें, लुकअप, ये सारे सिम्बॉल्स, ये सारी ऑप्शन आप यूज कर सकते हैं। आई होप डियर फ्रेंड्स मेरी इस वीडियो आपको कम्प्लीटली समझ में आ गया होगा कि आपको मिनी टूल बार का किस प्रकार से प्रयोग करना है और शॉर्टकट मेन्यू ऑप्शन का किस प्रकार से प्रयोग करना है। Thank you so much dear friend.